हाई एवरिवन वेल्कम टू दर रॉयल कुसेन आज हम मैकराउनी पास्ता कैसे बनाते हैं देखेंगे चलिए वीडियो के अंदर चलते हैं पहले एक कटोरी पास्ता ले लेते देखिए चोटी चोटी है अब इसके लिए हम प्याज टमाटर और कद्दुकस के वला आलू करी पत्ता यह सब रखकर हम पास्ता कैसे बनाएंगे देखेंगे चलिए गैस अन करते हैं अब एक पैन रखते पहले हम पास्ता को गरम पानी में अच्छा से पकने दे देते उसके लिए हम एक गलास पानी डाल देते पहले पानी को गरम होने दीजीगा पानी गरम होने के बाद हम इस पर पास्ता डालते इसे डाल कर एक दो मिनेट तक का अच्छी तरह से पकाते अच्छी तरह से मिला कर चोड़ती हो उसके बाद गरम पानी में अच्छा से पक जाएगा देखिएगा अभी पक चुका है अभी इस पर तोड़ा नमक डालती हूं देखिए पक चुका है अब तोड़ा पर तेल भी डाली हूं ताकि एक दूसरे से चिपक ना जाए तेल डालने से सब अलग अलग रहता है देखिए चिपका नहीं है सब अलग अलग से है अब हम तोड़ी दिर एक मिनट के लिए डकन डालते हैं देखिए अब पक चुका है तोड़ा बड़ा हो चुका है पक कर अब हम इसे एक पैन लेते उस पर हम तेल डालते तेल अच्छे से गरम होना चाहिए उस पर राई और उरत डाल तोड़ा डाली हों देखिए राई सब फटने लगा है तेल अच्छे से गरम होना चाहिए उस पर तोड़ा सौंप डाली हों अच्छे से पक चुका है अब हम इस पर तोड़ा जीरा डालते और एक चार पंच करी बता और बारी कटा हुआ लेसून और बारी कटा हुआ प्याज यह सब डालकर अच्छी तरसे मिलाते हैं अच्छी तरसे मिलाएंगा ब्राउनिस कलर होने तक करदे कि देखेगा मिलाते रहेगा अच्छी तरह से हाथ चलाते रहेगा नहीं तो पकड़ लेगा कि देखेगे पक चुका है अब हम उसका टामाटर डालते हैं बारिक कटा हुआ चटा हुआ टामाटर है डालकर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हैं अच्छा से पकने दीजिएगा देखें लग चुका है लगता अब हम इसके उपर कड़ू कस्किया ओला आलू डालते अब हम इसको अच्छी तरह से मिलाते हैं आलू कड़ू कस्किया तो जल्दी पक जाएगा इसे ज्यादा देर तक का पकाने का नहीं है हाथ चलाते रहेगा अच्छा से पकने तक का अब हम इस पर एक चमच चिली पॉडर डालते हैं एक चमच हल्दी और एक चमच नमक नमक आप स्वाद अनुसर डाल सकते हैं और तोड़ा से पानी डाल देजिएगा अच्छा से पकने के लिए ज्यादा पानी नहीं होना चाहिए पले पकने दे देते यह पक चुका है लगता है हम इस पर तोड़ा पानी डालकर पका रहे हैं हब इसके उपर पास्ता डालते पास्ता डालकर इसे अच्छी तरह से मिलाते पास्ता अमारा तो अल्रड़ी पक चुका है अभी तोड़े दर पकाने से बस है देखेगा कितना अच्छा लग रहे है आप ऐसा जरूर बनाईएगा गरबर ऐसा बना कर चपाती के साथ का सकते हैं पूरी के साथ भी का सकते हैं और ऐसे भी का सकते हैं आपकी मर्जी देखेए अभी तयार हो चुका है अब तोड़ा देर के लिए एक मिनिट के लिए अब हम सर्व करते हैं देखेए हम इसके साथ चपाती भी रखे हैं इसका कॉंबिनेशन बढ़िया रहत है तैंक्यू वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजेगा और अपने दोस्तों को सैर कीजेगा और आमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बैल आइकम को क्लिक कीजेगा प्राइब कीजेगा